हेलो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे पीएम किसान सम्मान निधि के बारे में, यानी प्रधानमंत्री किसान भत्ता के बारे में, यानी किसान भाइयों को जो छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं पर ईयर के, यानी एक साल के छः हज़ार रुपये मिलते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे, Status के बारे में बात करेंगे, यानी अपने छः हज़ार की किस्त के बारे में हम कैसे सर्च कर सकते हैं, अपना Status कैसे जान सकते हैं और देख सकते हैं। हमने यहाँ पे इसकी Official website लॉगिन कर रखी है, P M Kisan dot G O V dot in पे लॉगिन करके के, यानी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के बारे में हम यहाँ पे Status देखेंगे। जैसे कि आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, आपका अपना YouTube channel career care Nch में सभी का स्वागत है। फार्मर कॉर्नर के बारे में, यानी प्रधानमंत्री निधि के सम्मान के बारे में यहाँ पे दिखा रखा है फार्मर कॉर्नर के बारे में। जैसे हम इसको यहाँ पे ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको चार स्टेप देखने मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, यदि आपने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो अपना फॉर्म यहाँ से भर सकते हैं, यानी न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन के बारे में, ठीक है, यानी पीएम किसान का फॉर्म अप्लाई यहाँ से कर सकते हैं। यदि आपके आधार कार्ड में कोई त्रुटि रह गई है तो यहाँ से अपना एडिट आधार कार्ड भी रिकॉर्ड सही Status सही कर सकते हैं, ठीक है। और आपकी पेंशन जानने के लिए यानी पीएम किसान का जो भत्ता मिलता है आपको दो दो हज़ार रुपये करके तीन किस्तों में दिया जाता है पीएम किसान के थ्रू, यानी प्रधानमंत्री के थ्रू। गवर्नमेंट सरकार के अनुसार यहाँ पे उसका Status यहाँ पे जान सकते हैं, यानी बेनिफिशरी Status के बारे में, या फिर यहाँ पे देख सकते हैं बेनिफिशरी लिस्ट के बारे में, यहाँ पे लिस्ट भी डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। अपने स्टेट वाइज डिस्ट्रिक्ट के अनुसार यहाँ पे ब्लॉक वाइज अपने डाउनलोड कर सकते हैं, और या फिर यहाँ पे देख सकते हैं status of self registered C S C farmer के अनुसार यहाँ पे अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, यानी न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन में अपना अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे बेनिफिशरी Status के बारे में। जैसे यहाँ पे हम ओपन करेंगे Status को हम ओपन कर लेते हैं। पीएम किसान का Official website से लॉगिन हो जाता है। सरकार की तरफ से यहाँ पे दिखा रखा है आपके सामने पीएम किसान सम्मान निधि के, ठीक है। हम तीन स्टेप से निकाल सकते हैं। आपको यहाँ पे तीन स्टेप देखने को मिलेगी। पहले दिखा रखी है आधार कार्ड से भी हम सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इस कॉलम में आधार कार्ड फिलअप करके सर्च करते हैं, या फिर आपके पास आधार नंबर याद नहीं है तो यहाँ पे अकाउंट नंबर से भी चेक कर सकते हैं, या फिर अपने मोबाइल नंबर से भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे फिलअप करने के बाद में गेट डाटा करना होगा। उसके बाद में अपना Status यहाँ पे आपको शो यहाँ पे कम्प्लीटेड देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हम मोबाइल नंबर से सर्च कर सकते हैं या फिर आधार कार्ड से। जैसे यहाँ पे मोबाइल से सर्च कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको मोबाइल के डिटेल नंबर यहाँ पे यानी मोबाइल नंबर के लिए बोलेगा, ठीक है। आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर फिलअप करना होगा, फिर आपको गेट डिटेल कर देना होगा, फिर आपका यहाँ पे Status शो कर देगा। वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ किसी स्टूडेंट कैंडिडेट का, ठीक है। ओपन करके देख लेते हैं।
जैसे कि मैंने यहाँ पे एक लॉगिन कर लिया है, किसी भी कैंडिडेट का यहाँ पे अकाउंट ओपन कर रखा है, ठीक है, आपको इस तरह से देखने को मिलेगा, ठीक है। मैंने उसका यहाँ पे नाम छुपा दिया है, यहाँ पे इसमें यहाँ पे आपको नाम दिखा, नाम मिलेगा आपको देखने को, फार्मर नेम, ठीक है। उसके बाद में यहाँ की आप मोबाइल नंबर देखने को मिलेगा, ठीक है, मैंने मोबाइल नंबर भी छुपा दिए हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पे आधार नंबर देखने को मिलेगा, ठीक है, आपका स्टेट मिल जाएगा, यहाँ पे कौन से स्टेट से है, यहाँ डिस्ट्रिक्ट मिल जाएगी। इसी तरह आपका गांव मिल जाएगा, मैंने यहाँ पे गांव को छुपा दिया है, ठीक है। और आपके यहाँ पे अकाउंट नंबर मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे मैंने अकाउंट नंबर भी छुपा रखे हैं, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं कंप्लीट डिटेल आपको देखने को मिलेगी। यदि आपका फॉर्म एक्सेप्टेड है तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एक्टिव के बारे में, यानी एक्टिव और इनएक्टिव यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बारे में आपको यहाँ पे एक लाइन दिखा रखी है, form record has been accepted by P M F S bank के बारे में, ठीक है। यहाँ पे कंप्लीट दिखा रखी है, यहाँ पे कंप्लीट डेट मिलेगी आपको देखने को, ठीक है। और इंस्टॉल के बारे में बात करेंगे, यानी पेमेंट के बारे में हम, ठीक है, यहाँ पे आपको कंप्लीट डेट डिटेल देखने को मिलेंगी। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, सेकंड, थर्ड, इस तरह यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग। और फोर्थ इंस्टॉलमेंट यहाँ पे दिखा रखी है, F T generated and payment confirmation is pending, यानी तीन पेमेंट तो कंप्लीट आ चुकी हैं, फोर्थ पेमेंट के लिए पेंडिंग चल रही है, ठीक है। जैसे वेरीफाई होंगे तुरंत आपकी यहाँ पे कंफर्मेशन हो जाएगी, डेट यहाँ पे अलग अलग देखने को मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे इस तरह देख सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें Like करें, कमेंट करें और इसका लिंक हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से अपने डायरेक्ट पीएम किसान का Status जान सकते हैं, वहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। और इसका फॉर्म भरने का लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ से अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और हमारी नेक्स्ट वीडियो, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।